हेलो विर्वन आज हम करेंगे क्लास तेंट का एक बहुत इंपॉर्टेंट कोशन्स एरियास ऑफ सर्कल सेक्टर एंड सिग्मेंट से रेलेटेड यह कोशन्स आपके एक्जामेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं हमें विल का डायमेटर बताना है कितना होगा सबसे पहले हम देखेंगे कि जो बाइसाइकल है उस बाइसाइकल का जो चक्का है जो पहिया है वो 5,000 रिवलुशन करता है पाँच हजार बार घुमता है तो 11 किलोमेटर का डिस्टेंस तै करता है तो सबसे पहले तो हम फाइंड करने का कोशिस करेंगे कि यह जो पहिया है इसका रेडियस कितना है तो यहां पर हम लिखेंगे वन रिवलुशन इकवल टू हो जाएगा चुकि यह 5,000 जो है 11 किलोमेटर करता है तो 11 किलोमेटर को 1 किलोमेटर इकवल टू 1,000 मेटर होता है और 1 मेटर इकवल टू 100 सेंटीमेटर तो 11 किलोमेटर को हम चाहे तो मेटर में भी कनबर्ट कर सकते हैं और चाहे तो सेंटीमेटर में भी कनबर्ट कर सकते हैं तो हम सेंटीमेटर में कनबर्ट करेंगे 11 multiply 1000 multiply 100 और चुकी 1 revolution का हम निकाल रहे हैं इसलिए इसको 5000 से हम divide करेंगे 11 multiply 100 by 5 और यह 5 से यह 20 यानि 11 multiply 20 और यह जो है हमारा 220 220 हो जाएगा और यह हमारा आगया revolution इसका एक revolution का आगया कि एक बार revolution जब यह करेगा तो इतना का distance इतना centimeter का distance तै करेगा तो सबसे पहले हम निकालेंगे circumference of circle equal to formula जो था हमारा 2 pi r होता है और यह circumference हम निकाल के रखेंगे 220 equal to 2 into 22 by 7 into r और सबसे पहले हम आपे हम r का value निकालेंगे तो r equal to 220 multiply 7 by 2 into 22 और 22 से यह जो है हमारा यह 10 बार में खतम हो जाएगा तो r equal to 10 into 7 by 2 और 2 से यह 5 यानि r का जो value है हमारे पास 35 आ गया यह हमने radius find कर लिया और यहाँ बोल लागे find the diameter of the wheel हमें wheel का diameter find करना है तो सबसे पहला आप इतने नोट कर ले r का value मेरे पास आ गया है अब diameter हमें निकालना है तो diameter जो formula था d equal to 2 r होता है तो d और 2 r का जो value है 35 यानि d equal to 17 cm हमारा diameter का value आ गया आप इसको एक बार अच्छे से नोट कर ले उसको बाद इसी बेस्ट एक और questions आप पूम देंगे previous questions के best पर ही एक और questions आपके पास है आप इस questions को खुच से करने का प्रयास करें question है the diameter of each wheel of a bus is 140 cm how many revolutions per minutes must a wheel make in order to move at a speed of 66 km per hour वहाँ पर हमारे पास जो previous questions में हम देखे हैं वहाँ पर मेरे पास हमने radius find किया था और radius find करके diameter find किया था बट इस questions में हमें diameter given है diameter एक wheel का given है 140 cm तो diameter equal to 140 cm radius जो होगा 140 by 2 यानि 17 cm और यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है कि how many revolutions per minute must a wheel make in order to move at a speed of 66 km per hour वो जो चक्का है एक मिनट में पर मिनट यानि एक मिनट में कितनी बार चलेगा कि उसका जो speed है 66 km per hour का होगा आप इस questions को करने आप रास करें क्रेंड़ की करें